क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन में क्या है कि find the values of a and b. A और बी का वैल्यू पता करना है। पॉलिनोमियल गिवन है, पॉलिनोमियल जो गिवन है वो क्या गिवन है देख लीजिए। X to the power of four plus a x cube minus seven x square minus eight x plus b, ये आपका पॉलिनोमियल्स गिवन है। फिर से a x to the power of four x cube minus seven x square minus eight x plus b, और दो डिवाइजर गिवन है, तो दोनों जो डिवाइजर गिवन है इससे ये पॉलिनोमियल क्या हो जाता है, एग्जैक्टली डिवाइड हो जा डिवाइड हो जाता है। तो वो डिवाइजर क्या है, एक्स प्लस टू और एक्स प्लस थ्री। ये दोनों डिवाइजर ऐसा डिवाइजर है जिससे कि ये पॉलिनोमियल क्या हो जाता है, एग्जैक्टली डिवाइड, मीन्स कि रिमाइंडर में क्या आ जाता है, जीरो। अगर रिमाइंडर में जीरो आ जाता है इस डिवाइजर और इस डिवाइजर से डिवाइड कराने के बाद, तो ये क्या रहा होगा, दोनों ब्रैकेट, ये दोनों ब्रैकेट इस पॉलिनोमियल का एक फैक्टर रहा होगा। अगर ये फैक्टर है तो जीरो क्या रहा होगा, तो देखिए जीरो फाइंड करने के लिए हम लोग क्या करते हैं कि जो डिवाइजर है उसको आप इक्वल रख लीजिए जीरो के। तो डिवाइजर क्या गिवन है, एक्स प्लस टू, इसको रख लीजिए जीरो के इक्वल। तो यहाँ पर से जो x का वैल्यू निकल कर आएगा आपके सामने, उस x का वैल्यू को आप गिवन पॉलिनोमियल में पुट कर दीजिए। तो वहाँ से जो रिमाइंडर का वैल्यू आएगा क्या आएगा, जीरो। तो उस रिमाइंडर का वैल्यू को जीरो इक्वल रखकर ए और बी का वैल्यू फाइंड करना होगा। तो देखिए जो पॉलिनोमियल हम लोग के पास गिवन है वहाँ पर x का वैल्यू क्या रखना है, माइनस का टू, और पॉलिनोमियल क्या गिवन है, x to the power of four means minus two का power four plus x cube means a into minus two का cube minus seven x square means seven into minus two का square minus eight into x यानी एट इंटू माइनस टू और प्लस बी। इसको सॉल्व करेंगे तो क्या आएगा रिमाइंडर, तो जीरो। तो अब रिमाइंडर को जीरो के इक्वल रख लीजिए। अब इसको सॉल्व कीजिए। <coughs> तो सॉल्व करने पर क्या आएगा, टू का पावर फोर कितना आ जाएगा, तो टू टू जा फोर, टू जा एट, टू जा सिक्सटीन, प्लस का सिक्सटीन, फिर क्या आ जाएगा प्लस, और टू का क्यूब क्या आएगा माइनस का एट, और माइनस का एट का मल्टीप्लाई ए के साथ तो क्या आ जाएगा माइनस का एट ए।
ठीक है, फिर माइनस टू का स्क्वायर फोर और फोर का मल्टीप्लाई सेवन के साथ, तो क्या आ जाएगा ट्वेंटी एट, और ये माइनस और ये माइनस मिलकर क्या बन जाएगा प्लस, और एट टू जा सिक्सटीन और प्लस बी। इक्वेशन सॉल्व कीजिए आप, तो देखिए कैसे क्या होगा, सिक्सटीन ऐसे ही ठीक है, प्लस और माइनस माइनस, और क्या आ जाएगा eight a minus twenty eight plus sixteen और प्लस बी। ठीक है, यहाँ से आप सॉल्व कीजिए तो देखिए ये सिक्सटीन और ये सिक्सटीन मिलकर क्या हो जाएगा थर्टी टू, और माइनस का एट ए माइनस का ट्वेंटी एट और प्लस बी। और सॉल्व कीजिए, थर्टी टू में से ट्वेंटी एट चला जाएगा तो क्या बच जाएगा प्लस का four minus eight a plus b, और ये सब किसके इक्वल चल रहा है तो जीरो के, क्योंकि अगर इसको सॉल्व करेंगे तो रिमाइंडर क्या आना चाहिए जीरो। क्यों? क्योंकि माइनस टू क्या है इस पॉलिनोमियल का एक जीरो है। तो यहाँ इसको आप मान लीजिए इक्वेशन वन। उसी तरह से इसका एक दूसरा जीरो गिवन है, दूसरा फैक्टर गिवन है एक्स प्लस थ्री, तो इस फैक्टर को आप इक्वल रख लीजिए जीरो के, तो x plus three equal zero के, और यहाँ पर से आप x का वैल्यू निकाल लीजिए। ठीक है, और इस x का वैल्यू को आप इसी पॉलिनोमियल में पुट कीजिए। तो देखिए पॉलिनोमियल क्या गिवन है x to the power of four, तो इस x के जगह में क्या रखना है माइनस थ्री। ठीक है, माइनस थ्री का पावर फोर, तो minus three power four plus a x cube plus a into x cube means minus three का cube plus oh sorry minus seven x square, तो माइनस का सेवन इंटू में माइनस थ्री का स्क्वायर। उसी तरह से माइनस एट एक्स है तो एट इंटू माइनस थ्री और प्लस में बी। इसको सॉल्व कीजिए तो रिमाइंडर क्या आ जाना चाहिए जीरो। थ्री का पावर फोर तो क्या होगा थ्री थ्री जा नाइन, नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन, और ट्वेंटी सेवन थ्री जा क्या आ जाएगा तो ट्वेंटी सेवन थ्री जा एट्टी वन, क्या आ जाएगा एट्टी वन प्लस का प्लस ए और थ्री का क्यूब क्या हो जाएगा, ट्वेंटी सेवन माइनस का, तो यहाँ आ जाएगा माइनस का ट्वेंटी सेवन ए, ठीक है, माइनस थ्री का स्क्वायर नाइन और नाइन का मल्टीप्लाई सेवन के साथ सिक्सटी थ्री माइनस और ये माइनस और ये माइनस हो जाएगा प्लस एट थ्री जा ट्वेंटी फोर और प्लस में बी। उसके बाद आगे सॉल्व कीजिए, ये सब इक्वल चलेगा किसके, जीरो के। तो देखिए यहाँ क्या आ जाएगा, एट्टी वन प्लस का प्लस और minus minus twenty seven A minus sixty three plus twenty four और प्लस बी। और आगे सॉल्व कीजिए तो एट्टी वन में से सिक्सटी थ्री चला जाएगा, क्या बचेगा, तो सेवन एट हाँ सेवेंटी और टेन एट्टीन, क्या बच जाएगा एट्टीन प्लस का एट्टीन और ट्वेंटी फोर कितना हो जाएगा फोर्टी टू प्लस का फोर्टी टू और क्या बच गया माइनस ट्वेंटी सेवन ए और प्लस बी। तो सही आया, एट्टी वन में से सिक्सटी थ्री चला जाएगा तो आ जाएगा वो एट्टीन और एट्टीन और ट्वेंटी फोर क्या हो जाएगा फोर्टी टू, ठीक है। और ये ट्वेंटी सेवन है और ये बी, और ये सब किसके इक्वल चल रहा है, जीरो के। और यहाँ ये इक्वेशन आ गया इक्वेशन टू। अब ये दोनों को इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे और ए और बी का वैल्यू वहाँ से निकल जाएगा। तो देखते हैं, तो ये दो इक्वेशन को ये दो इक्वेशन को आपस में रख के सॉल्व करना है। तो कीजिए, तो इक्वेशन वन क्या गिवन है, तो इक्वेशन वन गिवन है four minus eight A plus B और इक्वल में क्या चल रहा है जीरो। और सेकेंड इक्वेशन क्या गिवन है, forty two minus twenty seven A plus B equal में जीरो। तो इसको हम लोग सब्ट्रैक्ट कराएंगे, तो क्या लिख देंगे यहाँ पर, subtract equation one equation two from one, subtract करा दीजिए।
तो सेपरेट करने के लिए क्या करना होगा, साइन चेंज, ये प्लस का था तो माइनस, ये माइनस का है तो प्लस, ये प्लस का है तो माइनस, उसमें से ये बी और बी क्या होगा, प्लस का बी और माइनस का बी कैंसिल, और माइनस का फोर्टी टू और प्लस का फोर क्या हो जाएगा, तो थर्टी एट, माइनस का thirty eight plus minus minus twenty seven A में से एट ए चला जाएगा तो क्या बचेगा, प्लस का नाइनटीन ए और इक्वल में जीरो। सॉल्व कीजिए यहाँ से और, तो ए का वैल्यू आ जाएगा थर्टी एट अपॉन नाइनटीन और यहाँ से ए का वैल्यू निकल कर आ जाएगा टू। तो यहाँ पर निकल गया ए का वैल्यू टू और इस टू को किसी इक्वेशन में पुट कर देंगे, इस ए का वैल्यू टू को ये वन और टू किसी भी इक्वेशन में पुट कर देंगे तो वहाँ से क्या वैल्यू निकल कर आ जाएगा बी का। तो लिखिए putting the value of a is equal to two in equation one. चलिए वन में पुट कर देते हैं। तो इक्वेशन वन क्या है, फोर माइनस एट ए, ए का वैल्यू कितना है टू और प्लस बी इक्वल में जीरो। सॉल्व कीजिए, एट टू जा सिक्सटीन और सिक्सटीन में से फोर जाएगा तो माइनस का सिक्सटीन प्लस का फोर तो क्या आ जाएगा माइनस का ट्वेल्व प्लस बी इक्वल में जीरो और यहाँ पर से बी का वैल्यू जो निकल कर आएगा वो निकल कर आएगा ट्वेल्व। तो सिमिलर क्वेश्चन चल रहा है, पिछला जितना भी क्वेश्चन है इसी तरह से हम लोग किए हैं। तो ये हो गया आपका question number twenty one. Question number twenty two, तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू में क्या गिवन है, गिवन है कि x माइनस टू और and x minus one upon two ये फैक्टर है, are factor of given polynomial. Polynomial क्या है, p x square plus five x plus r. ये पॉलिनोमियल गिवन है p x square plus five x plus r, और ये दो फैक्टर गिवन है इस पॉलिनोमियल का, और हम लोग को प्रूफ करके दिखाना है, prove that p is equal to r, ये प्रूफ करके दिखाना है। तो ये भी बहुत आसान है। तो जैसा पहले सिमिलर था वही क्वेश्चन है सेम। अगर ये फैक्टर है इस पॉलिनोमियल का तो जीरो क्या रहा होगा, तो हम लोग क्या करते हैं, फैक्टर को जीरो के इक्वल में लिख लेते हैं। उसके बाद यहाँ पर से x का वैल्यू निकल कर आएगा सामने, और उस x का वैल्यू को हम लोग क्या करते हैं, इस पॉलिनोमियल में पुट करते हैं। यहाँ पर x का वैल्यू क्या निकल कर आया है, टू। तो जो गिवन पॉलिनोमियल है वहाँ पर आप x के जगह में टू पुट कर दीजिए, तो उसका रिमाइंडर क्या आएगा, जीरो। तो जीरो इक्वल रख के आप इसको सॉल्व कीजिए, तो वहाँ से एक इक्वेशन नज़र आ जाएगा। तो p into x square means two का square plus five into x means five into two plus r, ठीक है। सॉल्व कीजिए, टू का स्क्वायर फोर यानी four p plus five two जा टेन प्लस are. तो ये सब किसके इक्वल चल रहा है, जीरो के इक्वल में। तो यहाँ पर ये इक्वेशन निकल कर आ गया इक्वेशन वन, ठीक है। और उसी तरह से आप जो दूसरा फैक्टर दिया हुआ वहाँ से आप इसका जीरो निकाल लीजिए। तो देखिए x minus one upon two को इक्वल रख लीजिए आप जीरो के, और यहाँ पर से x का वैल्यू जो निकल कर आ जाएगा वो वन अपॉन टू के इक्वल में निकल जाएगा। तो इस x का वैल्यू को आप पॉलिनोमियल में पुट कर दीजिए जो गिवन है, तो वन अपॉन टू को पुट कीजिए तो क्या हो जाएगा, तो p x square means p into one upon two का square plus five x means five into one upon two plus r. Solve कीजिए इसको, तो ये सब किसके इक्वल आ जाएगा, तो ये सब जीरो के इक्वल आ जाएगा। तो वन का स्क्वायर वन, टू का स्क्वायर फोर, तो यानी p into one upon four plus five upon two plus r. और यहाँ से आप एलसीएम ले लीजिए, तो क्या एलसीएम आ जाएगा, फोर, फोर का टेबल में फोर, वन टाइम से वन का मल्टीप्लाई पी से क्या आ जाएगा पी, और प्लस टू का टेबल में टू टाइम्स में टू का मल्टीप्लाई फाइव के साथ, तो क्या आ जाएगा, तो ये आ जाएगा टेन और प्लस फोर आर, ठीक है।
यहाँ पर से आप कॉमन ले लीजिए वन अपॉन फोर को, तो अंदर क्या बच जाएगा p plus ten plus four r, और ये सब इक्वल चल रहा है जीरो के, और ये वन अपॉन फोर जीरो के इधर आ जाएगा तो क्या बच जाएगा हम लोग के पास, ये तो जीरो हो जाएगा, हम लोग के पास बच जाएगा p plus ten plus four r. ये हो गया आपका इक्वेशन टू। ठीक है, अब यहाँ पर से हम लोग सॉल्व करेंगे दोनों को इक्वेशन को सामने रख के। तो देखिए क्या है, पहला इक्वेशन क्या है, तो यहाँ लिख लीजिए पहले subtract equation two from one. आप वन से भी टू को भी सब्ट्रैक्ट कर सकते हैं, आंसर आ जाएगा। तो क्या है इक्वेशन, तो देखिए four p plus ten plus r और इसको इक्वल में जीरो, और यहाँ पर p plus ten plus four r और ये सब इक्वल में जीरो। तो सब्ट्रैक्ट कराने के लिए या तो p का टर्म या r का टर्म इक्वल होना चाहिए, तब तो ये कटेगा। तो हम लोग एक काम करते हैं, इस इक्वेशन इक्वेशन वन को मल्टीप्लाई कर देते हैं फोर से, तो ये क्या हो जाएगा फोर are. ठीक, तो कीजिए फोर का मल्टीप्लाई फोर के साथ तो क्या आ जाएगा सिक्सटीन पी प्लस फोर का मल्टीप्लाई टेन के साथ तो क्या आ जाएगा फोर्टी, और फोर का मल्टीप्लाई are के साथ तो फोर are, और ये सब इक्वल चलेगा जीरो के, और यहाँ पर आ जाएगा p plus ten plus four r. ये एक चैप्टर है लीनियर इक्वेशन, वहाँ वहाँ पर आपको ये सब सॉल्व करके हम डिटेल में समझाएंगे। तो यहाँ पर देखिए कैसे हो रहा। अब इसको सब्ट्रैक्ट कराइए, तो प्लस का है तो माइनस, ये माइनस और ये भी माइनस, ये फोर are four are come cut जाएगा, और यहाँ सिक्सटीन पी में से वन पी चला जाएगा तो क्या बचेगा फिफ्टीन पी प्लस का, और फोर्टी में से टेन जाएगा तो प्लस का थर्टी। ठीक है, और ये सब इक्वल चल रहा जीरो के, तो यहाँ पर पी आ जाएगा, पी इक्वल आएगा किसके, तो माइनस का थर्टी अपॉन फिफ्टीन, यानी क्या आ जाएगा माइनस का टू, पी आ गया। अब इस माइनस टू का वैल्यू को आप इक्वेशन वन में पुट कर दीजिए, वहाँ पर से आर का वैल्यू निकाल लीजिए। तो इक्वेशन वन क्या गिवन है, तो इक्वेशन वन ये गिवन है, तो क्या है फोर पी, तो फोर पहले लिख लीजिए आप, putting the Value of p is equal to minus two in equation one. Put कीजिए। तो इक्वेशन वन में गिवन है four p, four into two minus का प्लस टेन प्लस are और इक्वल में जीरो। तो फोर टू जा एट, माइनस का एट प्लस का टेन और प्लस का आर. तो क्या आ जाएगा यहाँ पर, और ये सब इक्वल चल रहा है जीरो के, तो यहाँ पर आ जाएगा आपका माइनस एट और प्लस टेन, तो प्लस का टू और प्लस are और इक्वल में जीरो। आर को यहीं रहने दीजिए, तो आर का वैल्यू क्या निकल कर आ जाएगा, माइनस का टू, और पी का वैल्यू क्या निकल कर आया है, माइनस का टू। तो यहाँ पर ये प्रूफ हो गया कि पी जो है इक्वल है किसके, इसे लिखिए पी है इक्वल are के, यहाँ ये प्रूफ होके आ गया। तो ये है आपका क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू। ये कैसे सॉल्व हुआ है, हम एक इसका अलग से एक वीडियो बनाकर डालेंगे, उसको आप देखिएगा तो आपको ये समझ में आ जाएगा कि इसको हम लोग मल्टीप्लाई क्यों किए हैं, इसको घटाना कब है, जोड़ना कब है, ये सब पता चल जाएगा। ठीक है, तो ये हो गया आपका क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू। पर ट्वेंटी थ्री, तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री में है without actual division prove that this polynomial is divisible by this polynomial. ठीक है, तो एक पॉलिनोमियल गिवन है पी एक्स, तो पी एक्स क्या गिवन है, तो two x to the power of four minus five x cube plus two x square minus x plus two. ये एक पॉलिनोमियल गिवन है, चेक कर लीजिए, two x to the power of four minus five x cube plus two x square minus x plus two. और एक इसका एक डिवाइजर गिवन है, तो डिवाइजर क्या गिवन है, x square minus three x plus two. और विदाउट एक्चुअल डिवीजन हम लोग को बताना है कि ये जो है इसका एक फैक्टर रहा होगा। तो सबसे पहले हम लोग इससे पहले एक क्वेश्चन किए थे हम लोग, जिसमें कि आप लोग को बताए थे कि मान लीजिए एट कोई नंबर है और फोर है और टू है, ये एट जो है इस फोर से डिवाइड हो जा रहा, ठीक है, और ये टू, ये फोर जो है टू से भी डिवाइड हो जा रहा है। तो यहाँ पर ये टू भी क्या करेगा, एट को डिवाइड करेगा। ये डिटेल हम बता चुके हैं, तो वही चीज़ हम लोग यहाँ प्रूफ करेंगे। क्या प्रूफ करेंगे कि जैसे ये पी एक्स है, ठीक है, और ये कोई डिवाइजर है इसका, ठीक। अगर ये इसको एक्चुअल डिवाइड करता होगा तो इसका जो फैक्टर है, इसका जो फैक्टर होगा, आ, कोई भी एक फैक्टर रहा होगा, मान लीजिए एक्स प्लस टू का फैक्टर रहा होगा, ठीक है। तो अगर ये इसको एक्चुअल डिवाइड करता है और ये इसको एक्चुअल डिवाइड करता है तो ये इसको भी एक्चुअल डिवाइड करेगा, ठीक है। ये और भी डिटेल में हम बता चुके हैं, तो उसको एक बार देख लीजिएगा बढ़िया से। तो चलिए बनाते हैं। तो सबसे पहले इसका फैक्टर निकाल लीजिए। तो इसका जो फैक्टर अभी हम निकालेंगे वो हम एक अलग नियम से निकालेंगे। जो पिछला वाला जो बनाए थे हम लोग वो ट्रायल एंड एरर मेथड से बनाए थे, चलिए उसी से बना देते हैं। तो यहाँ पर हम लोग यूज करते हैं ट्रायल एंड एरर मेथड। तो निकालिए इसका एक फैक्टर। तो कैसे निकलेगा, तो पहले तो इस पॉलिनोमियल को लिखिए x square minus three x plus two, ठीक है, और इसको इक्वल रख लीजिए आप जीरो के, ठीक है। अब हम लोग क्या करेंगे, इस पॉलिनोमियल को, ये पॉलिनोमियल क्या है जी एक्स, और ये जी एक्स जो हम लोग को गिवन है यहाँ पर लिख लीजिए अब जी एक्स जो गिवन है, ठीक है, और एक्स के जगह में हम लोग पहले पुट करेंगे वन। ट्राई करते हैं, ये वन पुट करने पर इस पॉलिनोमियल का वैल्यू जीरो आता है या नहीं। तो चलिए वन पुट कीजिए, तो वन का square minus three into one और प्लस टू, सॉल्व कीजिए तो one minus three plus two, ये वन और टू क्या हो जाएगा थ्री और माइनस थ्री क्या आ जाएगा इसका रिमाइंडर जीरो, यानी वन क्या रहा होगा इस पॉलिनोमियल का एक जीरो रहा होगा। तो फैक्टर क्या रहा होगा, तो फैक्टर रहा होगा एक्स माइनस वन, ठीक है। और भी इसका जीरो आप फाइंड कर सकते हैं। तो जैसे हम लोग एक्स के जगह में टू पुट करके देखते हैं, तो पुट कीजिए, तो टू का square minus three into two और प्लस टू, क्या आना चाहिए रिमाइंडर जीरो। तो टू का square four minus six plus two, ठीक है, फोर और टू क्या आ जाएगा six minus six equal to zero, यानी टू पुट करने पर इसका रिमाइंडर क्या आया, जीरो, यानी टू भी क्या रहा होगा इस पॉलिनोमियल का, एक जीरो रहा होगा। तो फैक्टर क्या रहा होगा, तो फैक्टर रहा होगा एक्स माइनस टू, ठीक है, तो ये इसका फैक्टर रहा होगा। चलिए अब एक एक करके हम लोग इस पॉलिनोमियल में वैल्यू पुट करेंगे। पहले वन करेंगे और उसका रिमाइंडर जीरो निकाल कर दिखाएंगे। मतलब क्या, अगर जीरो आ जा रहा है इस फैक्टर से इस पॉलिनोमियल का, तो हम लोग बोलेंगे कि ये जी एक्स से भी एक्चुअल डिवाइड हो जाएगा। ठीक है, तो देखिए क्या करना है। तो पहले तो जो पॉलिनोमियल गिवन है वहाँ पर आप पुट कर दीजिए x का वैल्यू वन। यहाँ पर तो वन पुट किए थे तो रिमाइंडर जीरो आया था, तो ये जीरो किसका था, इस पॉलिनोमियल का। अगर ये वन इस पॉलिनोमियल का यानी x minus one इस पॉलिनोमियल को अगर एक्चुअल डिवाइड कर देता है तो x minus one इस पॉलिनोमियल को भी एक्चुअल डिवाइड करेगा। तो चलिए p के जगह में x के जगह में वन बिठा दीजिए, तो क्या आ जाएगा, टू इंटू वन का पावर फोर माइनस फाइव वन का power cube plus two into one का square minus one plus two. Solve कीजिए तो टू ऐसे ही ठीक है, वन का पावर फोर वन आ जाएगा, वन का मल्टीप्लाई टू के साथ। उसी तरह से यहाँ पर फाइव इंटू वन फाइव, उसी तरह से यहाँ पर two into one two minus one plus two, ठीक है। तो देखिए ये प्लस का टू प्लस का टू प्लस का टू क्या आ जाएगा, सिक्स, माइनस का फाइव और माइनस का वन, तो माइनस का सिक्स, क्या आ गया रिमाइंडर जीरो। अगर रिमाइंडर जीरो आ जा रहा है तो हम लोग बोल सकते हैं क्या, x minus one जो है is a factor of P x. उसी तरह से यहाँ पर पुट कीजिए आप, ये टू जो है सेकेंड जीरो, तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, तो टू इंटू टू का power four minus five into two का power cube plus two into two का square minus one plus two. Solve कीजिए, टू इंटू टू का power four means sixteen minus five into eight plus two into four minus one plus two. Solve कीजिए, thirty two minus forty minus forty plus six plus eight माइनस वन और प्लस टू। आगे सॉल्व कीजिए, थर्टी टू में से फोर्टी जाएगा तो माइनस का एट और प्लस का एट कैंसिल, और माइनस का वन और प्लस का टू। सॉल्व कीजिए बढ़िया से, थर्टी टू में से फोर्टी जाएगा तो माइनस का एट फिर प्लस का एट फिर माइनस का वन और प्लस का टू, तो क्या आ जाएगा, यहाँ पर x रहा होगा तो x का वैल्यू क्या, एट, सॉरी x का वैल्यू टू, तो यहाँ पर क्या आ जाएगा टू, और यहाँ पर क्या आ जाएगा टू, तो यहाँ पर भी क्या आ जाएगा टू। अब देखिए ये माइनस का एट प्लस का एट माइनस का टू प्लस का टू क्या आ गया जीरो। अगर जीरो आ जा रहा है तो ये टू क्या रहा होगा, इसका एक जीरो रहा होगा इस पॉलिनोमियल का। अगर टू जीरो है तो इसका फैक्टर क्या रहा होगा, तो x minus two is a factor of P x. तो देखिए हम लोग यहाँ क्या रूल अपनाए हैं, तो जो हम लोग के पास पॉलिनोमियल गिवन था पी एक्स, ठीक है, इस पी एक्स का एक डिवाइजर गिवन है जी एक्स, ठीक है। तो देखिए रूल क्या है कि पहले तो हम इसका एक फैक्टर निकाल लिए, ठीक है, तो जो इसका फैक्टर निकला है, फैक्टर क्या निकला है, एक्स माइनस वन और एक्स माइनस टू, ये दो फैक्टर निकला है जी एक्स का, यानी ये दोनों फैक्टर इस जी एक्स को क्या करता होगा, एक्चुअल डिवाइड। अगर ये दोनों फैक्टर इस जी एक्स को एक्चुअल डिवाइड करता होगा और ये जी एक्स जो है, ये डिवाइजर जो है पॉलिनोमियल को एक्चुअल डिवाइड करता होगा, तो ये दो फैक्टर जो इसका है ये भी क्या करता होगा, इस पॉलिनोमियल को एक्चुअल डिवाइड करता होगा। तो ये हम लोग रूल अपनाए हैं। पहले तो इस डिवाइजर का हम फैक्टर निकाल लिए x minus one x minus two, और इस फैक्टर को फैक्टर से हम लोग जीरो निकाले और जीरो को इस पॉलिनोमियल में पुट कर दिए, तो रिमाइंडर क्या आ गया, यहाँ पर से जीरो और यहाँ पर से भी जीरो। तो इस तरह से इसको हम लोग सॉल्व करेंगे। तो क्वेश्चन नंबर यहाँ ट्वेंटी थ्री आपका कंप्लीट हो गया। ट्वेंटी फोर, तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर में क्या है कि एक पॉलिनोमियल गिवन है, तो पॉलिनोमियल क्या गिवन है देख लीजिए। तो two x to the power of four plus sorry minus five x cube, five x cube plus two x square माइनस एक्स और माइनस थ्री, ठीक है। और एक डिवाइजर गिवन है, तो डिवाइजर क्या गिवन है, एक्स माइनस टू। अब देखिए क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन है what must be added to two x to the power of four minus five x cube plus two x square minus x minus three. इस पॉलिनोमियल में क्या जोड़ देने से that the result is exactly divisible by x minus two, जिससे कि x माइनस टू से ये पूरी तरह से डिवाइड हो जाए। इस पॉलिनोमियल में क्या ऐड कर देने से इस डिवाइजर से ये एक्चुअली डिवाइड हो जाएगा। तो देखिए हम एक एग्जांपल देते हैं आपको। जैसे ये सेवन है, तो सेवन में क्या जोड़ देने से, कितना जोड़ देने से ये टू से एक्चुअली डिवाइड हो जाएगा। तो पहले हम लोग क्या करते हैं, इसको टू से डिवाइड करके देखते हैं। तो क्या आ जाएगा, टू थ्री या सिक्स, रिमाइंडर में क्या बचा वन। अगर इस वन को अगर हम लोग इस डिविडेंड में जोड़ दें तो क्या हो जाएगा एट, और एट क्या होगा टू से एक्चुअली डिवाइड हो जाएगा, हो जाएगा ना, रिमाइंडर में क्या आ जाएगा जीरो। तो उसे ही क्वेश्चन ये है कि इसमें क्या जोड़ दे कि क्या x माइनस टू से क्या हो जाए, ये एक्चुअली डिवाइड हो जाए। तो हम लोग जो रिमाइंडर में आता है उसको जो अगर जोड़ देंगे इसमें तो क्या हो जाएगा, इससे एक्चुअली डिवाइड हो जाएगा। तो रिमाइंडर में क्या आएगा ये हमको कैसे पता चलेगा। तो देखिए अगर किसी पॉलिनोमियल को हम लोग किसी लीनियर पॉलिनोमियल से, किसे लीनियर पॉलिनोमियल से डिवाइड करेंगे तो उसका जो रिमाइंडर आएगा वो किसके इक्वल में आएगा, तो वो आएगा कांस्टेंट के इक्वल में। किसके इक्वल में आएगा, कांस्टेंट के इक्वल में। अगर हम लोग किसी भी पॉलिनोमियल को लीनियर पॉलिनोमियल से अगर डिवाइड कर दें तो उसका जो रिमाइंडर का जो वैल्यू आएगा, रिमाइंडर किसके इक्वल में आएगा, तो किसी कांस्टेंट के इक्वल में आएगा, ठीक है। और आगे हम बताएंगे बाद में। तो चलिए यहाँ भी आप समझ लीजिए, आगे बताने की ज़रूरत नहीं पड़ेगा। तो अगर किसी पॉलिनोमियल को लीनियर पॉलिनोमियल से अगर डिवाइड किया जाए तो उसका रिमाइंडर किसके इक्वल में आएगा, कांस्टेंट के, किसी भी कांस्टेंट के इक्वल में आएगा। अगर किसी पॉलिनोमियल को किसी क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल से डिवाइड किया जाए तो क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल क्या होता है, a x square plus b x और प्लस सी। अगर इस टर्म से किसी पॉलिनोमियल को डिवाइड किया जाए तो उसका जो रिमाइंडर आएगा वो किसके इक्वल में आएगा, तो वो आएगा लीनियर पॉलिनोमियल के इक्वल में। तो लीनियर पॉलिनोमियल किस फॉर्म में रहता है, ए एक्स प्लस बी के फॉर्म में। तो यहाँ पर लीनियर पॉलिनोमियल किस फॉर्म में रहा होगा, ए एक्स प्लस बी के फॉर्म में। यानी अगर किसी पॉलिनोमियल को लीनियर पॉलिनोमियल से डिवाइड किया जाए तो उसका रिमाइंडर जो कांस्टेंट के इक्वल आएगा। अगर किसी पॉलिनोमियल को क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल से डिवाइड किया जाए तो उसका रिमाइंडर किस चीज़ में आएगा, लीनियर पॉलिनोमियल में। अगर किसी पॉलिनोमियल को क्यूबिक पॉलिनोमियल से means a x cube plus b x square plus c x और प्लस डी से अगर डिवाइड कर दिया जाए तो उसका जो रिमाइंडर आएगा वो किसके इक्वल में आएगा, क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल के इक्वल में आएगा, means a x square plus b x plus c के इक्वल में आएगा। ठीक है, तो क्वेश्चन क्या है, तो क्वेश्चन एक पॉलिनोमियल गिवन है और उसका जो डिवाइजर है वो किस फॉर्म में है, तो देखिए ध्यान से, एक्स माइनस टू, तो एक्स माइनस टू कैसा पॉलिनोमियल है, तो ये एक लीनियर पॉलिनोमियल है। तो लीनियर पॉलिनोमियल कैसे है, तो देखिए इसका वेरिएबल का पावर क्या है, वन। ठीक है, तो लीनियर पॉलिनोमियल है, यानी अगर इस पॉलिनोमियल को लीनियर पॉलिनोमियल से डिवाइड करेंगे तो उसका रिमाइंडर क्या आएगा, तो कोई कांस्टेंट आएगा। और कांस्टेंट को हम लोग किससे डिनोट करते हैं, कैसे, यानी अगर इस टर्म में, इस पॉलिनोमियल में के ऐड कर दिया जाए तो इससे डिवाइड करने पर रिमाइंडर क्या आएगा, जीरो। तो चलिए, यानी x माइनस दिया जाए तो ये एक्चुअल डिवाइड हो जाएगा। तो इस चीज़ को आप नोट कर लीजिएगा बढ़िया से, बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए आगे, तो आगे क्या, तो सबसे पहले हम लोग को क्या ऐड करना होगा इस पॉलिनोमियल में, तो हम मान के चल रहे हैं कि k ऐड करना होगा। ठीक है, और यहाँ पर से आप k का वैल्यू निकाल लीजिए। तो देखिए इस डिवाइजर से इस पॉलिनोमियल को अब हम डिवाइड कराएंगे तो क्या रिमाइंडर आएगा, जीरो, क्योंकि उसमें k ऐड कर दिए हैं। क्या ऐड करने से जीरो आएगा, तो k, अब क्या आएगा, जीरो। तो देखिए, तो इसका आप निकाल लीजिए जीरो। तो इसको निकालने का सिंपल से नियम है, डिवाइजर को आप इक्वल रख लीजिए जीरो के, और यहाँ पर से x minus two equal to zero, तो x का वैल्यू क्या निकल कर आएगा, टू। अब इस टू का वैल्यू अगर हम इस पॉलिनोमियल में पुट कर दें तो उसका रिमाइंडर क्या आएगा, जीरो।
ठीक है, तो पॉलिनोमियल इन वेरिएबल एक्स में क्या पुट करना है, टू कीजिए, टू इंटू एक्स का पावर फोर मीन्स टू का power four minus five x cube means five into two का power cube plus two into two square minus two minus three और प्लस के। अब इसको सॉल्व कर दीजिए, तो सॉल्व अगर करेंगे तो माइनस क्या बी नहीं है, के है, कांस्टेंट टर्म आएगा। ठीक है, अगर हम इसको सॉल्व करेंगे तो इसका रिमाइंडर क्या आएगा, जीरो। तो जीरो इक्वल रख के आप यहाँ पर से आप के का वैल्यू निकाल लीजिए। तो देखिए टू, टू का फोर सिक्सटीन, टू का power four sixteen minus five और टू का क्यूब क्या हो जाएगा eight plus two into four minus two minus three plus k, remainder क्या आएगा जीरो। तो सिक्सटीन टू जा thirty two minus eighty plus eight minus और माइनस प्लस यानी माइनस का फाइव और प्लस के। अब यहाँ से देखिए रिमाइंडर जीरो, थर्टी टू में से एट्टी जाएगा माइनस का एट प्लस का एट माइनस का फाइव और प्लस में के। तो ये प्लस का ये माइनस का कट जाएगा और ये माइनस का फाइव इधर आ जाएगा तो क्या हो जाएगा फाइव, ये आएगा के का वैल्यू। यानी इस पॉलिनोमियल में अगर हम फाइव ऐड कर दें तो इस डिवाइजर से क्या होगा, ये पॉलिनोमियल डिवाइड हो जाएगा, एक्चुअली डिवाइड हो जाएगा। तो यही पूछ रहा था क्वेश्चन में। तो यहाँ हो गया आपका question number twenty four. Number twenty five, तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव में क्या गिवन है, तो एक पॉलिनोमियल गिवन है यहाँ पर। तो पॉलिनोमियल लिख लीजिए आप, क्या है, x to the power of four plus two x cube minus two x square plus four x plus six. Question match कराइए, x to the power of four plus two x cube minus two x square plus four x plus six. ठीक है, इसमें बोल रहा है कि इसमें क्या सब्ट्रैक्ट कर दिया जाए कि ये पॉलिनोमियल इस डिवाइजर से एक्चुअली डिवाइड हो जाए। किस डिवाइजर से, तो x square plus two x minus three से क्या हो जाए, एक्चुअली डिवाइड हो जाए।
तो सबसे पहले क्वेश्चन को समझिए। इस पॉलिनोमियल में जो गिवन पॉलिनोमियल पी एक्स है उसमें से क्या सब्ट्रैक्ट कर दिया जाए कि ये जी एक्स से क्या हो जाए, एक्चुअली डिवाइड हो जाए। तो सबसे पहले देखिए हम बताते हैं। अब ये सेवन है, सेवन में क्या सब्ट्रैक्ट कर दिया जाए, कितना सब्ट्रैक्ट कर दिया जाए कि ये क्या हो जाए, टू से एक्चुअली डिवाइड हो जाए। तो पहले तो हम लोग इसको डिवाइड करेंगे तो क्या आ जाएगा, टू थ्री जा सिक्स, रिमाइंडर क्या बचा वन। अगर ये रिमाइंडर इस डिविडेंड से अगर हम लोग घटा दें तो सेवन माइनस वन तो क्या आ जाएगा सिक्स, और ये सिक्स जो है टू से क्या है एग्जैक्ट एग्जैक्टली डिवाइड हो जाएगा। तो यानी जो रिमाइंडर आएगा उसको इसमें से घटा देना है। तो उसी तरह से इसमें भी क्या करेंगे, सबसे पहले पता करेंगे कि इससे डिवाइड करने पर इसका रिमाइंडर क्या आ सकता है और उसको क्या करेंगे, इस पॉलिनोमियल से डिवाइड सेपरेट कर देंगे। तो क्या होगा, इस पॉलिनोमियल से जी एक्स से वो एक्चुअली डिवाइड हो जाएगा। तो देखिए कैसे होता है। तो सबसे पहले क्या करना है, यहाँ पर ये निकालना, ये देखना है कि अगर हम इस पॉलिनोमियल से इस पॉलिनोमियल को डिवाइड करेंगे तो इसका रिमाइंडर क्या आ सकता है। तो देखिए ये जो जी एक्स है वो कैसा पॉलिनोमियल है, तो देखिए ये है x square plus two x minus three. तो ये एक क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल है। जैसा कि हम बता चुके हैं कि अगर किसी पॉलिनोमियल को क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल से means a x square plus b x और प्लस सी यानी क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल से डिवाइड किया जाएगा तो उसका जो आंसर आएगा, उसका जो रिमाइंडर आएगा, रिमाइंडर किसके इक्वल में आएगा, तो किसी लीनियर पॉलिनोमियल के means a x plus b के इक्वल में आएगा रिमाइंडर, यानी किसी लीनियर पॉलिनोमियल के फॉर्म में आएगा। तो हम लोग यहाँ पर क्या करेंगे, एज्यूम कर लेंगे कि अगर हम इस क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल से किसी पॉलिनोमियल को डिवाइड करते हैं तो उसका जो रिमाइंडर आता है वो क्या आता है, एक्स प्लस बी, और इस ए एक्स प्लस बी को इस पॉलिनोमियल से अगर सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो इस जी एक्स से ये क्या हो जाएगा, एग्जैक्टली डिवाइड हो जाएगा। तो ठीक है, तो यहाँ पर से हम लोग क्या करेंगे, ए एक्स प्लस बी को सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो क्या हो जाएगा, ये जी एक्स से एक्चुअली डिवाइड हो जाएगा। तो कर दीजिए सब्ट्रैक्ट। तो अब सब्ट्रैक्ट कर सब्ट्रैक्ट कर देने पर अब क्या होगा, इस पॉलिनोमियल जी एक्स से ये एग्जैक्टली डिवाइड हो जाएगा। अगर ये एग्जैक्टली डिवाइड हो जाएगा तो इसका रिमाइंडर क्या आना चाहिए, जीरो। तो ठीक है, सबसे पहले अगर ये जी एक्स इस पॉलिनोमियल को एग्जैक्टली डिवाइड करता है तो इसका ज़ीरो क्या रहा होगा। तो ज़ीरो निकालने के लिए हम लोग क्या करेंगे, तो ज़ीरो निकालने के लिए हम लोग मिडिल टर्म स्प्लिट कराएंगे इसका। तो मिडिल टर्म स्प्लिट कराने के लिए क्या करना होगा, तो देखिए सबसे पहले तो आप x square plus two x minus three को इक्वल रख लीजिए जीरो के। तो ये आपका एक्सरसाइज थ्री सी में दिया गया है, तो जब थ्री सी में जाएंगे तो और बढ़िया से इसको समझा देंगे उस समय। तो अभी फ़िलहाल यहाँ देख लीजिए, तो यहाँ x square plus three x minus x और माइनस थ्री इक्वल में क्या, जीरो। यहाँ पर से कॉमन ले लीजिए एक्स को, तो क्या आ जाएगा एक्स प्लस थ्री और माइनस वन यहाँ कॉमन ले लीजिए तो क्या आ जाएगा एक्स प्लस थ्री इक्वल में जीरो। यानी ये दो ब्रैकेट में से एक ब्रैकेट को आप कॉमन ले लीजिए तो क्या आ जाएगा एक्स प्लस थ्री, क्या बच गया एक्स माइनस वन। ये कैसे होता है ये पूरा हम डिटेल एक्सरसाइज थ्री सी में करेंगे। तो अभी हम यहाँ पर से दो फैक्टर निकाल लिए, किसका, इस पॉलिनोमियल का, ठीक है। तो ये दो जो ब्रैकेट निकल कर आया है ये क्या निकल कर आया है, इस पॉलिनोमियल का दो फैक्टर निकल कर आया है, ठीक है। अगर ये दो ब्रैकेट, ये दो फैक्टर इस पॉलिनोमियल का है तो ये दो फैक्टर इसका भी एक फैक्टर रहा होगा, बता चुके हैं पहले। तो यहाँ पर से आप इसका जीरो निकाल लीजिए। अगर x plus three इस पॉलिनोमियल का फैक्टर है तो जीरो क्या रहा होगा, तो जीरो निकालने के लिए इस फैक्टर को आप जीरो के को लिख लीजिए। फैक्टर क्या है एक्स प्लस थ्री, अच्छा यहाँ पर से आप ऐसे लिख लीजिए एक्स तो वो है, तो एक्स प्लस थ्री को इक्वल रख लीजिए जीरो के, तो एक्स का वैल्यू क्या निकल कर आ जाएगा माइनस थ्री। तो एक एक्स का वैल्यू आपका निकल कर आया माइनस थ्री और दूसरा एक्स का वैल्यू को आप जीरो रख लीजिए इक्वल के, वहाँ पर से आपको एक्स का वैल्यू क्या मिल जाएगा वन, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, इस माइनस थ्री को इस पॉलिनोमियल में पुट कर देंगे तो इसका रिमाइंडर क्या आना चाहिए जीरो। अगर इस वन का भी अगर इसका इसमें पुट कर देंगे तो उसका रिमाइंडर क्या आना चाहिए जीरो। तो ठीक है, पुट करेंगे तो पॉलिनोमियल इन वेरिएबल एक्स। तो हम लोग अब क्या करेंगे कि जो गिवन पॉलिनोमियल है उसमें से ये जो फाइंड किए हैं जीरोज और पुट कर देंगे उसमें। तो पुट कर दीजिए। तो क्या पुट करना है इसके जगह में, तो x के जगह में सबसे पहले हम लोग पुट करेंगे माइनस थ्री कीजिए। तो क्या है x to the power of four means minus three का power four plus two x cube means two minus three का क्यूब, फिर माइनस टू एक्स स्क्वायर तो minus two into x square means minus three का स्क्वायर, फिर प्लस फोर एक्स तो plus four into minus three, उसके बाद प्लस सिक्स प्लस सिक्स, और इसके बाद ये ब्रैकेट को हम लोग खोल रहे हैं तो खोल देंगे तो क्या हो जाएगा, माइनस का ए इंटू माइनस थ्री और प्लस बी। अब इसको हम लोग सॉल्व करेंगे, तो कीजिए। तो यहाँ पर रिमाइंडर क्या आ जाएगा, जीरो, माइनस थ्री का पावर फोर क्या आ जाएगा, एट्टी वन पॉजिटिव में, plus two into minus three का क्यूब क्या आ जाएगा, माइनस थ्री का क्यूब ट्वेंटी सेवन माइनस का, और टू से मल्टीप्लाई करा दीजिए तो क्या आ जाएगा, माइनस का फिफ्टी फोर, फिर two into three minus three का स्क्वायर नाइन, नाइन का मल्टीप्लाई टू से तो क्या आ जाएगा एट्टीन, और उसी तरह से प्लस और माइनस क्या हो जाएगा माइनस, और फोर इंटू थ्री ट्वेल्व, ठीक है, फिर प्लस का सिक्स माइनस का माइनस और माइनस प्लस थ्री ए और प्लस बी, इसको सॉल्व करेंगे तो रिमाइंडर क्या आना चाहिए, जीरो, तो जीरो को लेके चलते हैं। तो देखिए eighty one minus fifty four minus eighteen minus twelve plus six plus three A plus B. अब इसको आप सॉल्व कर दीजिए। तो देखिए ये माइनस का फिफ्टी फोर माइनस का एट्टीन और माइनस का ट्वेल्व, इसको साथ में जोड़ दीजिए। तो एट्टीन और ट्वेल्व माइनस का थर्टी और माइनस का थर्टी और फिफ्टी फोर तो क्या हो जाएगा माइनस का एट्टी फोर, तो ये प्लस का एट्टी वन और माइनस का एट्टी फोर, ठीक है, और ये प्लस का सिक्स, तो यहाँ प्लस का सिक्स लिख लीजिए आप। फिर क्या बच गया plus three A plus B. अब यहाँ से सॉल्व कीजिए तो ये एट्टी वन और सिक्स क्या हो जाएगा eighty seven minus eighty four plus three A plus B. अब देखिए क्या आएगा, तो एट्टी सेवन में से एट्टी फोर चल जाएगा, थ्री प्लस थ्री ए, अच्छा ये प्लस का बी या माइनस का बी होगा, क्या होगा माइनस का बी, माइनस का बी, ब्रैकेट जब हम लोग खोलेंगे तो ये क्या हो जाएगा माइनस में, ठीक है, और यहाँ पर आ जाएगा माइनस का बी। तो ये आ गया आपका इक्वेशन वन। उसी और इक्वल में क्या चल रहा है जीरो, उसी तरह से हम लोग जो सेकेंड जीरोस फाइंड करके रखे हैं वन, उसको पुट कर देंगे तो यहाँ से हम लोग को इक्वेशन टू मिल जाएगा। तो देखिए इक्वेशन टू निकालने के लिए हम लोग को वन पुट करना है इस पॉलिनोमियल में। कीजिए वन का power four plus two into one का cube minus two into one का square plus four into one plus six minus a into one और माइनस बी। ठीक है, सॉल्व कीजिए यहाँ से। तो इसका रिमाइंडर क्या आना चाहिए, जीरो। ठीक है, तो ये आ गया one plus two minus two plus four plus six minus a minus b, तो जीरो टू वन। अच्छा ये टू और ये टू को काट दीजिए तो क्या बच जाएगा, सिक्स फोर टेन और वन इलेवन माइनस ए और माइनस बी। तो ये निकल कर आ गया आपको इक्वेशन टू। अभी दोनों इक्वेशन को साथ में रख के सॉल्व कर देंगे तो क्या निकल कर आ जाएगा, तो यहाँ से आपको निकल कर आ जाएगा ए और बी का वैल्यू। तो देखिए क्या आया, माइनस के माइनस का बी। ठीक है, अब दोनों इक्वेशन को साथ में रख के सॉल्व करना है। तो कीजिए, पहला इक्वेशन क्या है, तो three plus three a minus b और इक्वल में zero. Second equation eleven minus a minus b और और eleven minus a minus b और इक्वल में जीरो। ठीक है, तो क्या कराना होगा यहाँ पर, सब्ट्रैक्ट कराना होगा, तो सब्ट्रैक्ट कराइए। तो प्लस का है तो माइनस का, माइनस का है तो प्लस का, ये प्लस का। यहाँ पर हेड दीजिए, subtract equation, subtract equation one from equation two from one. ठीक है, तो सब्ट्रैक्ट कराइए, क्या आएगा, तो ये सब्ट्रैक्ट कराने पर ये कैंसिल हो जाएगा, क्या बचेगा मेरे पास, माइनस का एट माइनस का थ्री ए और ए क्या हो जाएगा, फोर ए हो जाएगा, प्लस का फोर ए इक्वल में जीरो। यहाँ पर से ए का वैल्यू जो निकल कर आएगा एट अपॉन फोर, तो यहाँ पर ए का वैल्यू जो निकल कर आया, क्या निकल कर आया, टू। और इस टू का वैल्यू को आप पुट कर दीजिए किसी भी क्वेश्चन में, वहाँ पर से आपको बी का वैल्यू पता चल जाएगा। तो चलिए पुट कर रहे हैं, putting the value Of a is equal to two in equation one, ठीक है, वन में कर दीजिए। तो इक्वेशन वन क्या है, थ्री प्लस थ्री है, तो three plus three into two और minus b equal to zero, तो थ्री टू जा सिक्स और three nine, minus b equal to क्या है जीरो, नाइन को इधर रहने दीजिए, बी को उधर ले जाइए, तो बी इक्वल टू क्या आ गया नाइन और ए का वैल्यू क्या आ गया टू। अब हम लोग जो, जो इसमें से सेपरेट किए थे इस पॉलिनोमियल में, किसको सेपरेट किए थे, तो हम लोग किए थे इसमें ए एक्स प्लस बी को सेपरेट किए थे, तो ए ऐसे ही ठीक, अच्छा ए का वैल्यू आ गया, ए का वैल्यू क्या आया टू और एक्स अब प्लस बी का वैल्यू क्या आया नाइन, यानी टू एक्स प्लस नाइन को अगर इस पॉलिनोमियल में सेपरेट कर दिया जाए तो इस पॉलिनोमियल से ये पॉलिनोमियल क्या होगा, एक्चुअली डिवाइड हो जाएगा। मतलब कि अगर x plus two x plus nine को गिवन पॉलिनोमियल में से सेपरेट कर दिया जाए तो ये जो गिवन जी एक्स है, डिवाइजर जो है, इस पॉलिनोमियल को क्या करेगा, एग्जैक्टली डिवाइड कर देगा, यानी रिमाइंडर में क्या आ जाएगा जीरो। तो ये क्वेश्चन बहुत आसान है, थोड़ा प्रैक्टिस कीजिएगा तो आराम से हो जाएगा। तो ये हुआ आपका क्वेश्चन नंबर 25। नंबर सेलेक्ट कर ले इसको। तो क्वेश्चन नंबर 26 में क्या है, use factor theorem to prove that. Factor theorem use करके प्रूव करना है कि x plus ए जो है वो फैक्टर है किसका, तो इस पॉलिनोमियल का। तो पॉलिनोमियल क्या गिवन है, तो पॉलिनोमियल गिवन है x to the power of n और plus a to the power of n, और n क्या है, तो n है एक होल नंबर, क्या है, होल नंबर, ठीक है, और ऑड नंबर है। चलिए होल नंबर है तो चलिए इसको ऑड नंबर, होल नंबर में क्या है, ऑड नंबर है, ठीक है, एन क्या है, ऑड नंबर है, ठीक है, और पॉजिटिव इंटीजर है, मतलब होल नंबर ही है, तो ठीक है। तो हम लोग फैक्टर थ्योरम में क्या करते हैं कि अगर ये इसका फैक्टर रहा होगा तो इसका जीरो क्या रहा होगा, तो इसको इक्वल रख लीजिए जीरो के, तो यहाँ पर से इसका वैल्यू क्या निकल कर आएगा, माइनस का ए।
ठीक है। और इस माइनस का ए को आप इस पॉलिनोमियल में पुट कर दीजिए। क्या पुट करना है, माइनस का ए। तो क्या गिवन है पॉलिनोमियल, तो x to the power of n यानी ए का पावर एन माइनस ए का पावर एन और प्लस ए का पावर एन, ठीक है। और यहाँ माइनस ए को हम लोग इस तरह से भी लिख सकते हैं, माइनस वन का पावर एन और इंटू में ए प्लस ए, ए का पावर एन, ठीक है। तो यहाँ पर से ये जब सॉल्व करेंगे इसको, और ये क्या है, ऑड इंटीजर है, ऑड पॉजिटिव इंटीजर है, तो किसी भी माइनस का नंबर में अगर पावर ऑड है तो इसका जो सॉल्यूशन आएगा वो भी क्या आएगा, माइनस में आंसर आएगा, ठीक है। जैसे देखिए ये माइनस वन का पावर थ्री, तो माइनस वन कितना टाइम्स, थ्री टाइम्स, ठीक है। तो माइनस वन का मल्टीप्लाई माइनस वन के साथ तो प्लस का वन, और प्लस वन का मल्टीप्लाई माइनस वन के साथ तो क्या आएगा, माइनस में। अगर मान लीजिए इसका पावर सिक्स रहता तो ये पॉजिटिव में आता, लेकिन अगर पावर इसका मान लीजिए फाइव रहता तो क्या होता, देखिए फिर से, तो minus one into minus one into minus one into minus one, one two three four और एक बार और माइनस वन फाइव। तो देखिए माइनस वन का मल्टीप्लाई माइनस वन के साथ तो प्लस का वन, अब प्लस वन का मल्टीप्लाई माइनस वन के साथ तो माइनस का वन, अब माइनस वन का मल्टीप्लाई माइनस वन के साथ तो प्लस का वन, अब प्लस वन का मल्टीप्लाई माइनस वन के साथ तो क्या आ रहा है, नेगेटिव में आ रहा है ना। तो अगर किसी भी negative numerical value, negative integer यानी नेगेटिव, सॉरी, अगर किसी भी नेगेटिव इंटीजर का पावर ऑड नंबर है, पावर ऑड नंबर है, तो उसका जो आंसर आएगा सॉल्व करने पर तो वो भी नेगेटिव में आएगा, ठीक है। तो यहाँ पर अगर हम माइनस वन का ये ऑड नंबर से अगर मल्टीप्लाई करें तो क्या आएगा, माइनस वन में ही आंसर आएगा। और माइनस वन का मल्टीप्लाई ए के साथ करा दीजिए तो माइनस का a to the power of n और प्लस का a to the power of n, तो क्या हो जाएगा, कट के जीरो, तो रिमाइंडर क्या आएगा, जीरो। तो यहाँ पर ये प्रूफ हो गया कि माइनस ए जो है इस पॉलिनोमियल का क्या है, एक फैक्टर। हम लोग को क्या प्रूफ करना था, तो Factor theorem से प्रूफ करना है कि एक्स प्लस, अच्छा ठीक है, अगर ये माइनस ए इस पॉलिनोमियल का एक जीरो है, क्योंकि ये माइनस ए को ही तो पुट किए थे इसमें, और उसका रिमाइंडर क्या आया था, जीरो, मतलब माइनस ए क्या है, इस पॉलिनोमियल का एक जीरो है। अगर माइनस ए किसी पॉलिनोमियल का जीरो है then x minus x plus a क्या हो जाएगा, is a factor of P x. ये हो गया आपका क्वेश्चन नंबर 26 और यहाँ पर ये एक्सरसाइज कंप्लीट होता है। और नेक्स्ट एक्सरसाइज, एक्सरसाइज 3 है जो Factor theorem से रिलेटेड है, फैक्टराइजेशन ऑफ पॉलिनोमियल, ठीक है। तो नेक्स्ट क्लास में यही वाला एक्सरसाइज हम लोग शुरू करेंगे। तो इससे आपको ये Factor theorem से ये पता चल जाएगा, मिडिल टर्म स्प्लिट कराना जो हम बोले थे कि कैसे कराना है वो भी बता देंगे इसी में। तो ठीक है, तो यहाँ पर आपका क्वेश्चन नंबर 26 कंप्लीट और ये भी एक्सरसाइज कंप्लीट और ये चैप्टर भी कंप्लीट पॉलिनोमियल्स का, ठीक है। तो आप लोग का एक होमवर्क है exercise 2A, 2B, 2C, 2D, ये चारों एक्सरसाइज बनाकर बढ़िया से फेयर कॉपी में सबमिट कीजिए। उसके बाद हम लोग एक्सरसाइज 3A स्टार्ट करेंगे।